नमस्कार, आप सबका मेरे YouTube channel palmistry healer में स्वागत है। आज हम एक व्यक्ति जिनकी उम्र जो है 67 कंप्लीट होकर 68 लग चुका है, ठीक है, 67 एंड हाफ है। तो इन्होंने क्वेश्चन क्या पुटअप करा है? इन्होंने क्वेश्चन पुटअप करा है कि सर आगे की लाइफ क्या होगी, मैं विदेश में हूँ, आगे सेटलमेंट विदेश में है या नहीं है, प्रॉपर्टीज़ आगे कैसे रहेंगी, बच्चे जो हैं उनका कोई फ्यूचर आपको दिखता है तो बताओ, ये बताया, समझते रहे। और मेरे हाथ में सूर्य पर्वत पर स्टार बना हुआ है या मेरे गुरु पर्वत पर जो फॉर्मेशंस जो स्टार की है या नहीं है, ये क्या स्टार ज़्यादा अहमियत है या ये अहमियत है? हमने ना स्टार को ना कह कह के ना स्टार की अहमियत को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। अरे ऐसे में स्टार क्या कर लेगा, इस रेखा के सामने स्टार कर क्या लेगा? मैं अपने आप ही बता दूं ये स्टार है। मैं कोई रेखा, कोई स्टार बनता कैसे है? पहले ऐसे फिर ऐसे, ये स्टार है? नो। देखो अगर कोई एक रेखा बीच में से जा रही है स्टार बन जाएगा। स्टार ऐसे बनता है, ये होता है स्टार, ये है स्टार। आप लोग क्या करते हो, देखो आप इसी को स्टार मानते हो, गलती पर हो। ये तो एक क्रॉस था, अगर कोई एक बीच में से रेखा जा रही है और उसने क्रॉस मार दिया इस पर, ये स्टार नहीं है। स्टार ये है, ये होता है स्टार। पहले तो स्टार को पता ही नहीं है हमें कि स्टार बनता कैसे है, और अपने आप मान लेते हैं ये रेखा अगर आगे जा रही होगी ना तो वो रेखा जो होगी वो स्टार बना देगी। कहाँ बन रहा है जरा बताओ मुझे? राइट हैंड पे बन रहा है? नहीं बन रहा। लेकिन आपने इसको नहीं पकड़ा, इसको नहीं पकड़ा, ये तरक्की का चिन्ह था, इसे नहीं पकड़ा आपने। आपने शनि पर इस रेखा को नहीं पकड़ा, आपका ये नहीं पकड़ा, ये स्क्वायर नहीं पकड़े, पुश्तैनी नहीं पकड़ी, प्रॉपर्टी नहीं पकड़ी, आपने ये नहीं पकड़ा कुछ भी, इसे कोई मतलब नहीं है। ये जो स्क्वायर बन रहा है, मल्टीपल प्रॉपर्टीज होती, ये क्या नाम है, यहां पर ये एक रेखा होती है तो आदमी क्या करता है कि अगर ये थोड़ा सा टेढ़ा हो तो गुरुवल्ले का काम करेगा, मल्टीपल इनकम होती है, दो सोर्स होते हैं, यही सीखे हुए ना आप। क्या आपको पता है कि इस जगह पर जो ये डिस्टर्बेंस चल रही है और इन रेखाओं पर ये आगे गई है, ये क्या करवाएगी? ये एक प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई पंगा फंसेगा इनका और बाद में वो चीज मिलेगी भी इनको। मैं यहीं पर बता सकता हूं, बत्तीस से छत्तीस साल पर ये स्क्वायर बना है, बड़ी प्रॉपर्टी आएगी, अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचोगे, बहुत अच्छे पाम रीडर हो सर आप, बहुत अच्छे हो, बहुत अच्छे हो।
इनको चंद्र पर मेरे स्टार बन गया क्या? अरे आपने देखा क्या, क्या देख लिया? अगर ये लाइन को आपने देखा है, इस लाइन को देखा है, देखो ये लाइन पीछे से गई है ना, पीछे से गई है, समझते रहना। देखो ये, ये लाइन पीछे से जाकर, इसका मकसद क्या था? इसका मकसद ये था कि आपको अगर सपोज आप पहले जाते, पहले जाते विदेश में जाते, आपकी शादी, आपके शादी के वक्त आप मान के चलो वहां पर बच्चा पैदा होता, आपकी वाइफ भी वहीं होती, तो बच्चा बाहर पैदा होता। ये विदेश में सेटलमेंट की ओर इशारा करती है कि आपको बुढ़ापे में अगर कोई ना कोई वहां पर होगा, कोई देखो कोई ना कोई वहां, ये रेखाएं किसको रिप्रेजेंट करती हैं? परिवार को करती हैं ना, परिवार को करती हैं। ये आपकी कौन सी रेखा है? ये यात्रा रेखा है। कोई यात्रा रेखा अगर लाइफलाइन से निकल कर आगे जाती है तो वो क्या करती है? सेटलमेंट करवाती है। इस रेखा का मतलब क्या है? इसने यात्रा रेखा को छुआ है। आप बाहर रहकर कमाओगे, अच्छा कमाओगे, आओगे वापस आओगे, जाओगे आओगे जाओगे, लेकिन लास्ट के टाइम पीरियड पर सेटलमेंट की वो संभावनाएं आपके बेसिस पर नहीं होंगी, किसी घर वालों के बेसिस पर होंगी, वहां पर बेसिस चलेगा। क्या बात कर रहे हो आप जी? यहां स्टार बन गया ना, मेरे चंद्र पे स्टार है ना, चंद्र पे स्टार होता है तो वो क्या, अरे भाई एक रेखा कौन सी है? ये यात्रा रेखा है। क्या बात कर रहे हो? मणिबंध से रेखा ऊपर उठ के गई है। जहां पर भी आप काम करोगे वहां पर वो काम सफल होंगे। क्या बात कर रहे हो? मेरा मणिबंध पर जो रेखा है यात्रा रेखा से संबंधित देख लेना। ये रेखा माइंड लाइन यहां से लेकर नीचे तक में, क्या ये तरक्की के चिन्ह नहीं है? छोड़ो आप, ठीक है, जो सा साल मैं बता रहा हूं वो ज्यादा जरूरी है। ये मैं बच्चों की palmistry नहीं करता। अब देखो कहां से पकड़ता हूं चीजों को। तो सबसे पहले 20 साल की रेखा, 20 साल की रेखा को पकड़ते हैं। ये है 20 साल की रेखा, समझते रहना। यानी ये जो अभी हम देख रहे हैं ना, ये भी 20 नहीं है, ये 19 है। 20 ये है, ये 19 है। देख लो मैं कितना डीप जाता हूं। ये रेखा मुझे 20 की लग ही नहीं रही है, ये मुझे 19 साल की है, ये है 20 साल की, ये वाली रेखा जो आई है ये 20 साल की, ये है 18 साल की। 18 से 19 साल के बीच में कोई डिस्टरबेंस किस चीज की, ये एक ट्रायंगल बनाया हुआ है, स्टडी का ट्रायंगल है, जिसके कारण जो है ये रेखा को घुमाया गया था यहां से लेकर यहां तक। अब ये दो रेखा आई है ना, दो रेखा के बाद क्या होता है, कोई कॉलेज चेंज करना 20 से 21 साल के बीच में। ये देखो, ये अब साइन क्या है, ये साइन क्या है, बाईस साल, ये बाईस साल पर आइसलैंड है। ये आइसलैंड किसके साथ चल रहा है? ये देखो ये कैसे चल रहा है, ये ऐसे चल रहा है, ये ऐसे चल रहा है, यानी बाईस से तेईस साल के बीच में किसी की डेथ होगी। ये देखो नीचे देख लो, यहीं से पता लग रहा है, ये देखो यहीं से पता लग रहा है कि किसी की डेथ होगी, यानी बाईस और ये तेईस, यानी कोई बड़ा बुजुर्ग आदमी बाईस में बीमार हुआ होगा, तेईस में जाकर उसकी डेथ हुई है। अब मैं तो इससे पीछे भी जा रहा हूं ना, देखो आपको कैसे दिखाता हूं, आप शायद इसे नहीं देख पाओ, मैं यहां बैठे बैठे इनसे देख पा रहा हूं। वो कैसे देख पा रहा हूं मैं समझाता हूं। देखो ये मैंने कहा अट्ठारह साल, ये मैंने सत्रह साल, समझते रहना, सोलह, देखो सॉरी सोलह, ये एक आइसलैंड आया था पंद्रह साल पर। देखो जूम करके दिखाता हूं, ये देखो ये लाइन। अब आप इस लाइन का मतलब समझते हो, बीमारी, इसने काट दिया ना, दिक्कत, बीमारी। और ये तेरह साल है, इसके बीच में एक रेखा को घुमाया हुआ, तेरह से चौदह साल पर एक जगह से दूसरी जगह, पंद्रह साल पर जो है यहां बीमारी की रेखा बनी हुई है। देखो समझो इनको कैसे कैसे ये रेखाओं का गेम चलता है। अब इस वाले साइन को उन्नीसवें साल पर, ये उन्नीस है और ये बीस है, यहां पर मैंने स्किप करके सूर्य पर्वत पर टेस्ट करा था कि उन्नीस और बीस में हुआ क्या, उन्नीस और बीस में हुआ क्या, वो मैं आपको दिखाऊंगा। वहां पर क्या साइन बना है, वहां बहन की शादी हुई है, बाईस और तेईस में भाई बहन की शादी हुई है। समझ आ रही है? तो ऐसे पकड़ो। अब देखो ये रेखा के साथ मैंने कितनी बारी कहा है, इन रेखाओं के बीच में, दो रेखाओं के बीच में कोई भी रेखा ऐसे बनती है, डिग्री होती है, यानी दो रेखाओं के बीच में कोई ये साइन बना, कुछ करना है, ये डिग्री होती है, यहां डिग्री कंप्लीट होती है। चौबीसवें साल पर, ये चौबीसवां साल है, ये चौबीस साल तक कोई चीज कंप्लीट, और पच्चीस पर ये, ये राहु के प्रभाव पर अर्निंग है, सॉरी राहु के प्रभाव पर अर्निंग है ये पच्चीस पर। क्या आप समझ रहे हो? देखो ये राहु की रेखा नहीं है बीच में, है या नहीं है? जैसे ये पच्चीस खत्म हो रहा है, आपको नहीं लग रहा कि इस रेखा पर आठ बना हुआ है, बाहर जाना चाह रहे हैं, काला है, नहीं जा पाएंगे, नहीं लग रहा? क्या बात कर रहे हो, मुझे तो लग रहा है। इनको पकड़ोगे ना, अगर आप इन, इन सब रेखाओं को पकड़ लोगे तो आपको समझ आएगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं।
समझ आ रही है? कैसे पकड़ते हैं इन रेखाओं को? देखो अब ये छोटे छोटे साइन हैं, ये देखो एक साइन को आठ घुमाया हुआ है, इधर का आठ घुमाया, छब्बीस से सत्ताईस साल आना जाना। इस सत्ताईस से लेकर सत्ताईस से ये देखो एक पहले तो ट्रायंगल बनाया हुआ है, ट्रायंगल बनाया हुआ नौकरी है। सत्ताईस से अट्ठाईस के बीच में मैंने लिखा है बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल या परेशानी रहेगी। ये सत्ताईस है, ये ट्रायंगल ही जो है ना, ये ही मेन है, यही मेन है। यानी सत्ताईस में दिक्कत, ये सत्ताईस, लेकिन ये ट्रायंगल की वजह से विदेश पहुंच गए होंगे, क्योंकि यहां पर भी ट्रायंगल बना है, यहां पर भी ट्रायंगल बना है, विदेश। अब इस रेखा ने इस रेखा पर जाकर क्या करा, इकतीसवें साल पर क्या करा बताओ जरा मुझे। यानी इकतीस साल पर ये जॉब चेंज करना चाहेंगे, डिस्टर्बेंस है ना, ये ये डिस्टर्बेंस है। इसके बाद क्या है, ये वाली जगह पर चेंज कर लेंगे, ये यहां पर ये साइन बनाया बत्तीसवें साल पर, ये चेंज कर लेंगे। अब बत्तीस पर इस जगह पहले एक ट्रायंगल बनाया और बत्तीस से तैंतीस साल के बीच में आइसलैंड बताया। यानी बत्तीस पर जो चेंज किया इन्होंने दोबारा, वहां पर यह हेक्टिक शेड्यूल मिला बत्तीस से तैंतीस साल के बीच में, ठीक है, बत्तीस से तैंतीस साल के बीच में। अब देखो इस समय पर आपको कोई प्रॉपर्टी का साइन दिख रहा है, ये देखो ये प्रॉपर्टी का साइन है चौंतीस से पैंतीस साल के बीच में, जिस पर कोई डॉक्यूमेंटेशन या समथिंग आएगा। ये देखो ये डॉक्यूमेंटेशन है, ये सब जो ट्रायंगल नीचे की ओर ट्रायंगल बनता है ना, नीचे की ओर ट्रायंगल बनता है ना, ये ट्रायंगल्स हमेशा डॉक्यूमेंटेशन को लेके आते हैं, ये हमेशा डॉक्यूमेंटेशन को लेके आते हैं। ये जो साइन आपने देखा है, ये दो रेखाओं से ऐसे टर्न हो रही है, ये टर्न होने का मतलब है आना जाना, सैंतीस से अड़तीस साल। इस छत्तीस साल पर यह रेखा आठ बना रखी है, ये क्या कहती है? आप एक जगह से दूसरी जगह पर आना जाना करा था आपने, आपको ये palmistry पर विश्वास लाने के लिए देखो इस रेखा ने इसको टच कराना, इस रेखा ने इसको टच कराना, ये क्या है साल, ये साल क्या है, थर्टी नाइन, थर्टी नाइन से फोर्टी के बीच में, थर्टी नाइन से फोर्टी के बीच में आप दूसरी कंट्री में होंगे, दूसरी कंट्री में होंगे।
ये पकड़ने की एक कला होनी चाहिए और इन कलाओं को नहीं पकड़ोगे तो आपको नहीं समझ आएगा। तो मैं आपको ट्रेंगल्स दिखाता हूं, मैं सारी चीजें दिखाता हूं, किस लिए दिखाता हूं? देखो इस रेखाओं के बीच में ऐसे करके एक आइलैंड बना था ना, ये चौवालीसवां साल है। यहां किसी, यहां, यहां देखो ऊपर तो मुझे ऐसा लग रहा है, ऊपर तो मुझे ऐसा लग रहा है कोई ट्रायंगल हल्का सा बना रखा है, नीचे मुझे ऐसा लग रहा है एक स्क्वायर बना है। मैंने कहा प्रॉपर्टी या किसी को पैसा दिया, हाँ सर एक प्रॉपर्टी यहां पर ली थी, ये एक ट्रायंगल बना दिया, 45 साल बढ़िया गया, समझते रहना। इसके बाद ये सालों पे क्या हुआ, अब मैं देखो आपको बताता हूं, आपको यहां पर एक आइलैंड आया था ना, ये ये यव का निशान है। सैंतालीसवें साल पर दिक्कत आएगी, सैंतालीस से अड़तालीस साल के बीच में चेंजिंग, 47 से 48 के बीच में चेंजिंग। ये ऊपर जो ट्रायंगल बनाया होता है इसके दो फार्मूले होते हैं, आइदर एक कंट्री से दूसरी कंट्री पर, एक स्टेट से दूसरी स्टेट पर, या लोन लेने की संभावनाएं, या लोन लेने की संभावनाएं। Is it right? अब देखो इस पचासवें साल पर ये क्या है, पचासवें साल पर ये आइसलैंड आया हुआ है, पचासवें साल पर दिक्कत आएगी। अब इक्यावन साल पर इसने क्या करा, दो साइन है, पहले एक प्रॉपर्टी का साइन है, ये देखो यहां पर भी प्रॉपर्टी का साइन बना हुआ है, इसी को बीच में से एक रेखा गई है, और इक्यावनवें साल पर कोई किसी की हेल्थ प्रॉब्लम, मेजर प्रॉब्लम्स आएगी। ये होता है आइसलैंड। कौन सी नियरर एंड डियरर की डेथ है बताओ, ये रेखा है नियरर एंड डियरर की, लेकिन पिताजी चले गए होंगे, पिताजी चले गए होंगे, एक प्रॉपर्टी से रिलेटेड यहां पर कोई कंसर्न शुरू हुआ है। अब इन्हीं रेखाओं के बीच में, इन्हीं रेखाओं के बीच में आपको पता है, इन रेखाओं के बीच में भी कोई रेखा ऐसे करके अगर कोई ऐसे बन रही है तो ये क्या होता है, आना जाना, एक जगह से दूसरी जगह पर आना जाना। ये साइन क्या है इक्यावन पर, ये साइन क्या है बावन, ये तिरपन पर ये क्या साइन बन गया टेढ़ा। तिरपन से चौवन साल के बीच में आपने कोई कंस्ट्रक्शन भी करवाई है, ये देखो ये कंस्ट्रक्शन के साइन है या रेनोवेशन के साइन है। ये ये क्यों आया था बताओ, ये क्यों आया था, ये क्यों साइन बने थे बताओ, ये प्रॉपर्टी के साइन क्यों बने थे? ये है पुश्तैनी प्रॉपर्टी, इस पुश्तैनी प्रॉपर्टी पर कोई विवाद चलेगा। मैं तो इक्यावन से ही समझ गया था, क्योंकि यहां पर जो साइन बीच में से काटा था ना, मैंने कहा ये कोई ना इनके पिताजी भी यहां पर या कोई घर पे गया होगा, उनके अगेंस्ट में प्रॉपर्टी होगी, कुछ ना कुछ यहां प्रॉपर्टी से रिलेटेड चलेगा, और ये चीजें इनको यहां पर देखो, ये साइन को पकड़ लिया करो। ये देखो ये साइन क्या कहना चाह रहा है, एक स्क्वायर बनाएगा, देखो मैं अब दिखाता हूं आपको, ये देखो ऊपर क्या बनाया, एक बॉक्स बनाया था पहले, ये प्रॉपर्टी का साइन बनाया, समझते रहना, एक बॉक्स बनाया, उस बॉक्स में से एक रेखा को निकाल दिया। <laughs> ये है आपका सत्तावन और अट्ठावन साल। इस अट्ठावन साल के बाद दो दो रेखा आ गई ना, इट मीन्स यहां पर इनकी चीजें मिल जाएंगी। यानी अट्ठावन से उनसठ साल के बीच में मैंने लिख दिया चीजें यहां पर मिल जाएंगी। अब आपको ये साइन ही नहीं पता था तो ये किस चीज के साइन है। ये देखो ये प्रॉपर्टी का था, बॉक्स बना हुआ है, बंटवारे, और ये क्या चीज बनती है, ये वो चीजें हो रही है नहीं हो रही है। मैं तो हर चीज बताता हूं, मैं तो हर चीज यहां पर आपको समझाता हूं। अब देखो एक पहले ट्रायंगल आएगा, देखो ये, ये देखो ये ट्रायंगल, इस ट्रायंगल की इंपॉर्टेंस पता है आपको इकसठवें साल पर। इस इकसठ से पहले साठ पे दिक्कत थी, ये आइसलैंड है, लड़ाई झगड़े। उनसठवां साल पर दिक्कत आएगी, समझते रहना, ये परेशान रहेंगे। साठ साल और इकसठ साल के बीच में ये एक ट्रायंगल बनाया पहले। ये ट्रायंगल क्यों बना था पता है, क्यों बना था ये? क्योंकि इसी के साथ एक प्रॉपर्टी का साइन है। ये देखो ये प्रॉपर्टी का साइन है, यानी ये प्रॉपर्टी जो पीछे से आ रही थी यहां आकर ये खरीदी जाएगी या कुछ ना कुछ होगा इसका। अगर ये होना था, अगर ये होना था तो इसके साथ एक प्रॉपर्टी को और क्यों डाला गया? देखो इसी के साथ एक प्रॉपर्टी और आएगी, वो कैसे आएगी मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं। ये साइनों को पकड़ना बहुत जरूरी है, आप साइन नहीं पकड़ोगे नहीं समझ आएगी। देखो ये साठ साल था, ये इकसठ साल था, ठीक है, ये बासठ साल है, समझते रहना बासठ साल है। अब मैं बासठ के बाद ना ये साइन पर ना एक प्रॉपर्टी का साइन देख रहा हूं। देखो ये नीचे ये, ये एक प्रॉपर्टी और है, ये प्रॉपर्टी और है। यहां से कुछ करना चाह रहे थे एडिशनल चौसठ साल से। आपको पता है ये साइन, ये साइन किसके हैं? ये इनकी वाइफ के भी हैं, इनके बच्चों के भी हैं। चौसठ साल पे उसने बच्चे ने कोई चेंजिंग करी है। चौसठ में पैंसठ में इनकी वाइफ भी विदेश गई है। क्या बात कर रहे हो और आपको, आपको समझ नहीं आ रही। ये रेखा ने, इस रेखा ने टर्न मारा हुआ है ना, इस पर टर्न पर देखो जरा ध्यान से समझाऊंगा, ये पकड़ना जरूरी होता है। इसी टर्न पर एक आइसलैंड भी है, पहले एक आइसलैंड बनाया है ऐसे, यहां बीमारी भी आएगी, 67 पर कोई बीमार भी पड़ेगा, 67 पर। ये 68 का टाइम पीरियड है। अब देखो ना, अब बात आती है, हर हमेशा 100% मैच होगा, 100%। देखो 68, आप यहां पर दो माइंड थे 67 पे कि मैं वापस आ जाऊं विदेश से, नहीं नहीं नहीं, मुझे रहना चाहिए, नहीं नहीं नहीं, नहीं मुझे आ जाना चाहिए, नहीं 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 नहीं, नहीं अभी भी यही चल रहा है। अब 68 पर ये रेखाएं क्या कहती हैं, अरे बाप रे, आप तो दूसरी कंट्री में जाओगे, पूछो क्यों, ये रेखा पर ऐसे बना है सर, बस मैं अगले महीने ही जाने वाला हूं, अगले महीने ही जाने वाला हूं। जाओगे, प्रॉपर्टी परचेस करनी है, दूसरी कंट्री में जाना है, ये 70 साल है, ओहो, अभी एक आपने डॉक्यूमेंटेशन किसी के नाम पर करना है, कोई प्रॉपर्टी खरीदेंगे, दूसरी स्टेट दूसरी कंट्री में जाना है, हाँ बेटी के पास जाना है, ठीक है, वाइफ वहीं पर है, जाना है, प्रॉपर्टी खरीदनी है, हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप, हाँ। अच्छा सर एक बात बताओ, ये साइन तो कुछ काम करने का भी आता है, क्या आपका माइंड इस समय पर कोई अपना काम करने के लिए, हाँ सही पकड़ रहे हो आप, सही पकड़े हैं आप, देखते हो ना वो सीरियल, सही पकड़े हैं, हाँ सही पकड़ता हूं मैं। 68.3 से काम शुरू करना, 69 अच्छा जाएगा। यहाँ प्रॉपर्टी के साइन बने हैं, किसी के नाम पर करोगे। ये 60 साल, ये 60 साल की रेखा है। यहाँ पर याद रखना, काम बढ़ा तो रहे हो लेकिन यहाँ अपनी वाइफ का थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि नीचे जो इसके नीचे की रेखा जो है ना, ये थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस पर दिख रही है। पहली बात, काम बढ़ता हुआ दिख रहा है, ठीक है, इसलिए ये 60 के बाद जरा आप ध्यान देना, 71 पर जरा ध्यान देते हैं। देखो <clears throat> ये 70 है, यहां पर एक आइलैंड दिख रहा है मुझे, पहली बात हल्का सा आइलैंड दिख रहा है 71 पर, कोई बीमारी की रेखा भी है, लेकिन 71 से 72 साल के बीच में ये साइन को पकड़ते हैं, इस वाले साइन को, ये साइन टेढ़ा बना है, ये भाइयों से रिलेटेड होता है, समझो ये साइन कैसा बना है, एक्चुअल में सीधा बनता तो ये भाइयों का होता है ना, ये थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है ना, आइदर ससुराल पक्ष में भाई उनके, आपकी वाइफ के वो, या आपकी बहनों से रिलेटेड, जिसमें 43 पर ये देखो बच्चा है ना, ये 73 पर ये बच्चा है ना, देखो सबसे पहले एक ट्रायंगल आएगा यहां पर, देखो इस जगह पर पहले ये ट्रायंगल बनाया, बीच में बच्चा बनाया, यानी बच्चा 73 पर चेंज करेगा, चेंज करेगा।
पहली बात ये है 74, यहां ध्यान देना है, ये गड़बड़ रेखा है, अगर पैसा कहीं लगाओगे ध्यान दीजिएगा। अब हल्का सा मुझे ऐसा लगा, मैं समझा देता हूं क्यों लगा। वैसे तो सही है ये समय, क्योंकि ये समय ऐसे करके ऐसे चल रहा है, ठीक है, वैसे तो समय सही है, लेकिन मैंने यहां पर क्या लिखा है, इस साइन को देखकर, ये साइन है, ये वाला साइन, ये थोड़ा सा 75, मेन है 76। यहां पर अगर किसी को पैसा लगाया तो 75 पर दिक्कत आएगी। 75 से 76 के बीच में आना जाना भी लगेगा। ये देख रहे हो टर्न की रेखा। अब देखो आपकी लाइफ में थोड़ा सा मैं नीचे वाली लाइन पर बता दूं, नीचे वाली लाइन पर इस जगह पर ये वाले साइन क्या बने हुए हैं, देखो ये तो प्रॉपर्टी के साइन है, ये तो प्रॉपर्टी के साइन है, यानी 71 से लेकर आपका 71 और 72 साल पर प्रॉपर्टी के साइन, लेकिन ये वाली रेखा पर ना 73 साल पर मुझे प्रॉपर्टी बिकती हुई दिखाई दे रही है। एक्चुअल में इस रेखा पर ना, इस रेखा पर एक प्रॉपर्टी का साइन बना था, ये बीच में से एक कट का निशान लगा रखा। मुझे 73 पर ना बेच कर वापस लेने की, ये देखो ये वापस लेने की यहां पर बन रही है, यानी 73 पर एक प्रॉपर्टी बिकेगी और फिर ली जाएगी। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया कि वहां पर वो साइन की इंपॉर्टेंस बताई कि ये वाला साइन क्या कहता है और ये वाला साइन क्या कहता है। यानी यहां पर आपको ध्यान देना है 75 पे थोड़ा सा और फिर 76 पर ज़्यादा ध्यान देना, नहीं तो नुकसान होगा। ये काम आपका 77 साल तक चलेगा, यहां तक चलेगा। अब आप 78 से 76 से 77 साल पर भी आपने यात्रा रेखा है आपकी, 78 से पहले दिक्कत आएगी, ट्रायंगल बना हुआ है, आइसलैंड पर बना हुआ है, काला हुआ है, बाद में ठीक हो जाएगा, बाद में ठीक हो जाएगा। 78 79 में आपने इस जगह पर आपने कोई कंस्ट्रक्शन करनी है। 79 से 80 साल के बीच में, 79 से 80 साल के बीच में मुझे थोड़ा सा थोड़ा सा मुझे डाउट लग रहा है इस जगह पर। वैसे ठीक है, बच्चे के लिए ठीक है, लेकिन यहीं से प्रॉब्लम ना इस जगह तक आ रही है। यानी ये 81 है, मुझे ऐसा लग रहा है कि 81 पर कोई दिक्कत जरूर आएगी, 81 पर दिक्कत आएगी, ये बच्चे को दिक्कत आएगी। रीजन क्या है, क्योंकि इस जगह पर ना बच्चे का साइन बना हुआ है, इस जगह पर, इसी रेखा पर बच्चे का साइन बना है, बच्चे को दिक्कत आ सकती है, याद रखना। इक्यासी पर, इक्यासीवां साल आप बच्चे को मान के चलो, अपनी फैमिली में मान के चलो, यह समय सही नहीं है। यह समय पर एक प्रॉपर्टी बिकेगी चौरासी साल पर, चौरासी साल पर एक प्रॉपर्टी बिकेगी। इस चौरासी के बाद आपकी लाइफ में जो सत्तासी, अठासी तक का समय बहुत बढ़िया है। रीजन समझाता हूं, ये देखो, ये एक स्क्वायर और प्रॉपर्टी एंड देन सारी चीजें चल रही हैं, तो यहां पर बच्चा भी चल रहा है, यानी बच्चों को भी आपकी लाइफ में आ, सारे सेट हो जाएंगे। रीजन कैसे समझाते, इसे कैसे देखा जाता है, पहले तो इस बॉक्स को देखे जाते हैं, ठीक है, आपकी उपलब्धि यानी आपने कब फ्लैट लेना है, कब क्या करना है, उनको देखा जाता है। फिर आपकी लाइफ में इस वाली रेखा को पकड़ा जाता है, ये इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आई है, ये विदेश के लिए रेखा आई है, समझ में आई। अभी एक टीचिंग palmistry में बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आऊंगा। ये ए, कुछ पाम रीडर को यही नहीं समझ आता कि ये माइंड लाइन है या ये भाग्य रेखा है। वो कह रहे थे कि यहां पर ना एक रेखा ऐसे आई थी और एक रेखा ऐसे बनी थी, कहते हैं या तो ये माइंड लाइन होगी, अगर माइंड लाइन होगी, अगर भाग्य रेखा होगी तो पिताजी को नुकसान होगा। अरे भैया, ये बीच की रेखाएं जो होती हैं ये यात्रा रेखा होती है। लल्लू, लल्लू है, लल्लू, लल्लू वर्ड कहूंगा इन लोगों को, लल्लू, इन्हें कुछ नहीं आता। अगर हो गया, अरे तुम बैठे हो तुम्हें ही नहीं पता कि भाग्य रेखा है या नहीं है, ये ये माइंड लाइन होगी, अगर माइंड लाइन होगी <laughs> अरे भाई अब ये जो रेखा है इसको क्या कहोगे आप, ये रेखा को क्या कहोगे? ये तो भाग्य रेखा बन गई, समझ में आई, ये भाग्य रेखा बन गई, ये आपकी बिजनेस लाइन बन गई, ये इन्वेस्टमेंट से बन गई, ये माइंड लाइन बन गई। तो ये रेखा क्या है? ये यात्रा रेखा है। ये क्या है? यात्रा रेखा, विदेश से रिलेटेड है। अरे लल्लू हो सब लोग, पाम रीडर बन जाते हो, मैं तो लल्लू बोलता हूं। इन रेखाओं ने किसको छुआ है? ये अलग अलग कंट्री को छुआ है। जरूरी है फिश बनना? या फिश बन जाए तो अपना थैला जो है बांध के रखो, अलग अलग कंट्री में जाओगे। इस कंट्री ने इस कंट्री ने यहां से लेकर ऊपर तक को छुआ हुआ है, गल्फ कंट्री से लेकर यूरोपियन कंट्री से लेकर यूएस कनाडा से लेकर सारी जगह पर है। क्या बात कर रहे हो आप? ये स्क्वायर लास्ट दम तक बने हुए हैं, क्या आप अपनी लाइफ में यहां पर नहीं, लेकिन हां इस जगह पर और इन जगहों पर दिक्कत आएगी। इसलिए आप याद रखना पचासी साल के बाद नहीं, अट्ठासी साल के बाद रियली कह रहा हूं, आपको अपना पैसा भी बचा कर रखना है। याद रखना बहुत प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, वरना सेहत भी खराब चलेगी, सब कुछ होगा। मैं श्योर नहीं हूं इससे आगे, ठीक है। एनीवे अब मैं आपको ग्राफ दिखाता हूं।
अब देखो फटाफट देखते हैं इन चीज़ों को। कब से शुरू करा? तेरह साल से शुरू करा। तेरह साल पर मैंने कहा था एक निशान, चौदह पर आना, ये बीमारी की रेखा। अच्छा ये सूर्य पर्वत है, <laughs> ये सूर्य पर्वत है, यहाँ से लेकर यहाँ तक देखो उन्नीस से बीस में यहाँ पर बहन की शादी, बाईस से तेईस में बहन की शादी, ठीक है। ये बहन का बच्चे, समझते रहना, बहन के बच्चे, ठीक। यहाँ पर ये मामा बोला था मैंने, मैंने कहा या तो मामा या बहन को दिक्कत आएगी जबरदस्त, क्योंकि इसके ऊपर आइसलैंड क्यों आ गया, मामा की डेथ ही हो गई थी इकतीसवें साल पर। अब देखो सूर्य पर्वत पर ये सारे निशान हैं, दिखा देता हूं। आपने ये तरक्की के ये वाला जो चिन्ह है इसे तो पकड़ा ही नहीं था ना आपने। ये अट्ठाईस, ये उनतीस। अब इसके बीच में पकड़ना आपको ध्यान से देखो, इसमें मामा दिख रहा है आपको, जरा दिखाओ मुझे कहां पर दिख रहा है, दिखाओ। देखो इस जगह पर देखना, ये इस जगह पर ये क्या साइन है, है तो इसी के ऊपर देख लो, ये रेखा पर ये क्या बनाया हुआ है, है बोलो ना फिर, कैसे क्या नहीं क्या हो सकता। सब पूरी फैमिली में क्या चल रहा है सब पता होता है, सब पता है, कैसे नहीं हो सकता, मुझे तो पता लगता है। जरा ध्यान देखना, ये साइन के बीच में ये वाला साइन बनाया हुआ है, ऐसे करके ये बनाया बना है। अट्ठाईसवें साल पर ये साइन का क्या मतलब बनता है, ये था हमारा अट्ठाईस, ये है उनतीस, अट्ठाईस से उनतीस पे ये साइन का क्या मतलब है बताना जरा। ये कंट्री चेंज है, ये कंट्री चेंज है। वहां पर क्या बोला था, अट्ठाईस साल, अरे अट्ठाईस से उनतीस साल एक जगह से दूसरी जगह चेंज करना। यहां पर ये साइन क्या कर रहा है, एक ट्रायंगल पर बना है ना, एक ट्रायंगल पर बना है या नहीं बना, सर बना है, तो यहां पर आएगा नहीं आएगा। ये छब्बीसवां साल, पच्चीस साल, अब देखो आगे जाकर ये साल थे शादी के, ये बाईसवां साल ये था, बाईस और ये तेईस यहाँ पर शादी हुई है। और एक ये देखो, ये दिक्कत का टाइम पीरियड था, यहाँ पर एक बहन की शादी हुई होगी, दिक्कत आई होगी उसे बाद में। कैसे नहीं बता सकते, सब कुछ बता सकते हो। ये उन्नीस से बीस साल का समय है। शनि से रेखा को टच करके क्यों सूर्य पर्वत पर लाया गया, इसका कंसर्न क्यों भाग्य रेखा के साथ ये यहाँ पर लेकर जो है गुरु पर डाला गया। ये अरे क्या बात कर, आपको क्या समझ इसकी, आप तो बस स्टार देखो, बस स्टार, सब लोग स्टार देखो, स्टार बने नहीं बने। इतनी मेहनत कर रहा हूं आपको एक एक चीज सिखाने की। तो यहां पर ये साइन बने हैं ना, वो देखो 19 से 20 में, ओ 22 से 23 में बने, 28 से 29 में, अरे बाप रे, अरे बाप रे, अरे बाप रे, ये साइन बना है ना, अरे ये तो चेंज हो गई थी, अरे 31 में दिखाया था मामा का साइन, और ये मामा का साइन होता है। क्या बात कर रहे हो आप। ये 18 से 19 साल में स्टडी में कोई सब्जेक्ट से रिलेटेड, 20 से 21 साल के बीच में थोड़ी सी घर पे भी परेशानी रही होगी। ये दो रेखाओं के बीच में, जब दो रेखाओं के बीच में आता है कोई डिग्री कंप्लीट, यहाँ पर आपने अर्निंग करी, दिक्कत आई, ठीक है। ये 27 से 28 साल के बीच में आपको जॉब में दिक्कत आ रही थी, लेकिन 28 से देखो विदेश लिखा हुआ है, विदेश 28 से 29 के बीच में विदेश की रेखा बनी हुई है। 31 से ही आप अपनी जॉब जो है चेंज करना, मैंने लिख दिया जॉब चेंज करने की सोच रहे हो, यहां पर 32 और 33 साल के बीच में जॉब जो है 31 से 32 में चेंज करोगे, दूसरी जॉब होगी, उसमें हेक्टिक शेड्यूल रहेगा, ये रहा हेक्टिक शेड्यूल रहेगा। ये देखो डॉक्यूमेंटेशन एंड देन समथिंग बताया था, ये प्रॉपर्टी है, डॉक्यूमेंटेशन एंड समथिंग बताया है। ये देखो 36 साल पर एक रेखा ऊपर चल रही है, ये आना जाना है या नहीं है। 37 में भी आप आना जाना करा था या नहीं करा था। उनतालीस साल पर आपने एक, एक उनतालीस से 40 साल पर एक कंट्री से दूसरी कंट्री पे करा या नहीं करा, क्या बात कर रहे हो। 41 पर यहां बच्चे का भी साइन आया, ये देखो ये बच्चे का साइन है, मैंने कहा बच्चे को दिक्कत आई होगी। 41 से 42 साल पर लोन लेना, आना जाना। 43 साल से आप दूसरा दूसरी जगह पर कुछ करना चाह रहे थे। 44 में आपने, मैंने कहा प्रॉपर्टी या किसी को पैसा दिया होगा। 45 अच्छा गया, 46 अच्छा गया। 47 पर यव का निशान है, यहाँ दिक्कत आएगी। 47 से 48 साल पर चेंज करोगे, 50 साल पर दिक्कत आएगी। 51 पे पिताजी, 51 पर प्रॉपर्टी से रिलेटेड दूसरी कंट्री में घूमना, 51 पर, 53 पर एक जगह से दूसरी जगह पर आना जाना, ये जो समय है यही समय था जब आपके डिस्प्यूट खड़े हुए। वो डिस्प्यूट का कारण ये बना हुआ है सिक्स फिफ्टी सेवन, फिफ्टी एट, और यहाँ पर देखो 58 से 59 ये ठीक गया, 60 दिक्कत, आना जाना 61, और इसके बाद देखो आना जाना 61, और ये है प्रॉपर्टी का साइन। यहाँ पर आकर आपकी एक प्रॉपर्टी हुई होगी, एक प्रॉपर्टी और ली 63 पर, ये साइन है आपका, अभी तरक्की चल रही। 64 से आप कुछ और भी करना चाह रहे थे। 65 पर आप एक जगह से दूसरी जगह पर, यानी एक कंट्री से दूसरी कंट्री पर आना जाना। ये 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 बच्चा 64 पर चेंज किया बच्चे ने, वाइफ गई है विदेश, ठीक है। 66, 67, 67 पर 66 से आप आपकी सैलरी बढ़ी है। 67 पर थोड़ी सी दिक्कत आई, कारण क्या था? 67 पर और 68 पर आप घर पे भी गए हो और यहाँ कोई बीमार भी पड़ा है, नीचे बीमार भी पड़ा है। 68 के बाद आपने एक, एक कंट्री से दूसरी कंट्री, ये देखो जाना है, ये 68, ये देखो इस जगह पर ये। और इसके बाद जो देखो ये जो लास्ट का जो है ना, ये वाला जो लास्ट वाला ये है, ये एक प्रॉपर्टी का साइन है, आपने डॉक्यूमेंटेशन करना है। ये बड़ा वाला ऐसे घुमाकर जो ये साइन बना हुआ है, इस तरफ तो मेरा पेन नहीं चलेगा, तो ये जो साइन यहाँ पर दिखा रहा हूँ ना नीचे, यहाँ चलेगा ही नहीं, तो ये सत्तर साल है, तो सत्तर साल पर बीवी का भी थोड़ा सा ध्यान देना है। अब ये साइनों को मैंने यहाँ बना लिया है, यहाँ पर देखो सत्तर पर इकहत्तर ठीक जाएगा, लेकिन बहत्तर और तिहत्तर पर कोई भाई या बहनों से रिलेटेड, बहन आपकी भाई ससुराल पक्ष से रिलेटेड, लेकिन तिहत्तर साल पर किड चेंज करेगा। चौहत्तर पर कोई बीमारी की रेखा बनी है, इकहत्तर बहत्तर पर एक प्रॉपर्टी का साइन बना है, तिहत्तर पर प्रॉपर्टी बेचोगे, तिहत्तर पर बेचकर दूसरी जगह लोगे, अच्छा जी अच्छा जी अच्छा जी। पचहत्तर पर तो हल्का सा हल्का सा नुकसान, छिहत्तर पर ज़्यादा नुकसान, छिहत्तर से सतहत्तर पे आना जाना, ये काम बिजनेस जो होगा सतहत्तर साल तक चलेगा, लेकिन पचहत्तर और छिहत्तर साल पर ध्यान देना है, ठीक है। सतहत्तर साल पर पहले दिक्कत आएगी, बाद में सही हो जाएगा। अठहत्तर उनासी पर आप एक जगह से दूसरी जगह पर आना जाना या विदेश या घूमना, अरे बाप रे अच्छी लाइफ है यार, अच्छी लाइफ है, ठीक है। और उसके बाद कंस्ट्रक्शन कराना सेवेंटी नाइन पर, इक्यासी पर दिक्कत है, घर पर वाइफ को बच्चों को इनका ध्यान रखना, बच्चे की रेखा पर भी है, वाइफ की रेखा पर भी है। और उसके बाद जो है चौरासी पर एक प्रॉपर्टी बेचोगे, 84 पर, 87, 88 बहुत बढ़िया जाएगा। ये देखो ये साइन लास्ट वाले मैंने 87, 88 पर बना रखे हैं, ये बहुत बढ़िया टिक मार्क जब मैं कर दूंगा तो अच्छा होगा। इस पर मैंने प्रॉपर्टी का एक साइन पर मैंने लिखा है 84 पर जो है दिक्कत आएगी। तो, तो आपकी लाइफ तो जहां पर अच्छा है वो बहुत बढ़िया जा रहा है, जहां पर आपकी लाइफ में दिक्कत है तो अभी आप एक समझ लीजिए कि आपकी लाइफ यहां से शुरू हो रही है ना, यहां से शुरू हो रही है, यानी आप यहां पर हो, आप ए सिक्सटी एट यहां नीचे वाले टाइम पीरियड पर, ठीक है। अब यहां से आपका एक प्रॉपर्टी का साइन बना है, ये विदेश की रेखा है, आपने कहीं जाना है, ठीक है। ये आप विदेश यात्रा करोगे, वहां पर प्रॉपर्टी परचेज करोगे, दूसरी कंट्री 69 पर आपने दूसरी कंट्री में भी जाना है, ठीक है। यहां पर आपने डॉक्यूमेंटेशन भी करनी है। 70 साल पर थोड़ी सी दिक्कत आएगी, लेकिन काम बढ़ाओगे आप, अगर 68.3 से काम करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। अब आपकी लाइफ में इसके बाद जो है इकहत्तरवां साल ठीक जाएगा, ठीक है। अब बहत्तर और तिहत्तर पर वो भाइयों से रिलेटेड बता दिया, तिहत्तर पर बच्चा चेंज करेगा, आप भी ध्यान रखना क्योंकि बिजनेस होगा तो आपका भी चेंज होगा। चौहत्तर साल पर यहाँ दिक्कत लिखी है, यहाँ वाइफ का ध्यान रखना, काम से रिलेटेड थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, लेकिन इन इन सालों पर इकहत्तर से लेकर तिहत्तर साल के बीच में आपने एक प्रॉपर्टी भी बेचनी है, दूसरी खरीदनी भी है, ठीक है।
और 75 पर काम में दिक्कत, छिहत्तर बहुत मुश्किल का टाइम पीरियड आ जाएगा अगर गलती करोगे तो, ठीक है। सतहत्तर साल तक बिजनेस चलेगा, अठहत्तर पर पहले दिक्कत आएगी उसके बाद ठीक होगा, और अठहत्तर से उनासी पर फिर यात्रा रेखा है, इक्यासी साल गलत है, और फिर उसके बाद चौरासी साल पर मैंने लिखा है 84 पर आप एक प्रॉपर्टी बेचोगे, 85, 86, 87 बहुत बढ़िया समय है। और 89 के बाद आपको अपनी सेहत का ध्यान जरूर रखना पड़ेगा। और मुझे आपकी लाइफ में आपकी उम्र ज़्यादा लग रही है आपकी बीबी से, ठीक है, आपकी उम्र ज़्यादा लग रही है। ये है आपके हाथ का विश्लेषण, कितनी मेहनत लगी है, ओ माय गॉड। और आप स्टार से खुश हो जाते हो, स्टार है सर, मेरे हाथ में स्टार है। हाँ हाँ, ये पाम रीडर अच्छा है, स्क्वायर बना है बत्तीस से छत्तीस साल पर अथॉरिटी पोजीशन पर, एक राहु रेखा इस साल पर, एक राहु रेखा इस साल पर, और एनालिसिस खत्म। ये आपकी लाइफ में कब आप जाओगे, किस कंट्री में जाओगे, आप कब करोगे, क्या है क्या है, वो सब कुछ है। तो मेरे हिसाब से तो 68 के बाद आपका मन नौकरी में इतना नहीं लगेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये नौकरी की रेखा भी है, आपको कहीं ना कहीं कोई कंपेल भी करेगा, क्योंकि जिस ढंग से ये चल रही है ना रेखा, ये जो ये जो ये रेखा बन जाती हैं, ये रेखाएं, तो यही रेखाएं तो आपको कहती हैं कि अरे चार घंटे बैठना है नौकरी में, अरे बैठो बैठो हम देंगे ना आपको पैसा देंगे, अरे अरे करो यार करो, ये देखो करो, घूमना फिरना, अच्छी लाइफ है, ठीक है। पहले दिक्कत उसके बाद सही, गुड। इसमें कौन सा उपाय करना है वो देख लेते हैं। गुरु का उपाय करो, केवल गुरु का उपाय है आपका, बाकी सारे माउंट आपके अच्छे हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।